प्यारे बच्चों, English Wale Sir की क्लास में आपका वेलकम है। सीधा मुद्दे की बात करूं, मुद्दे की बात यह है कि यदि आप class 12th में हैं या class 10th में हैं और आप चाहते हैं कि आपके इंग्लिश के पेपर में 95 से 100 नंबर तक आ जाएं, ये आप सोचते हैं। वैसे आपको ये भी लगता है कि मेरे तो यार 60 से 70 नंबर तक आएंगे, लेकिन जो मूल मंत्र मैं आपको बताऊंगा उसके माध्यम से आप यहां पहुंच सकते हो, आपके मार्क्स आ सकते हैं। और यार मूल मंत्र तो एक ही है कि आपकी क्लास के टीचर जो आपको कक्षा में अंग्रेजी पढ़ाते हैं उनसे बस दो कदम आगे चलना है। अब वो दो कदम आगे चलने वाली बात यहाँ पे है। हालांकि आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि इंग्लिश पेपर के प्रिपरेशन का सही Roadmap क्या है। आपको पता है कि हमारा जो इंग्लिश का पेपर है, क्लास कोई भी हो, चार भागों में डिवाइड होता है: Reading section, writing section, grammar section और बुक पार्ट। अब इसमें से मैं आपको हल्का हल्का गाइड करूंगा। हालांकि इन सब पर हमारे चैनल पे वीडियो हैं, जैसे अनसीन पैसेज कैसे सॉल्व करें, Writing section के तो बहुत सारे वीडियोज हैं, report writing, essay writing, letter writing, सब कुछ है। Grammar भी, Grammar के बहुत सारे वीडियोज हैं और बुक्स के चैप्टर भी हैं। लेकिन मैं आपको गाइड करूंगा कि इनकी तैयारी आपको कैसे कैसे करनी है कि आप वहां पहुंच जाएं। अब जरा मुद्दे की बात समझ लेते हैं। बात यह है, ये क्या लिखा हुआ है, ये हमारे टीचर की थ्योरी नहीं, ये हमारा टीचर का वे है कि टीचर हमारे इंग्लिश के कोर्स को, इन सेक्शंस को कितना टाइम देता है, कैसे कवर करता है। तो आपने देखा होगा Reading section है जो अनसीन पैसेज है ना, उसको हमारे टीचर जीरो टाइम देते हैं। पूरी साल अनसीन पैसेज की चर्चा ही नहीं होती, क्योंकि एक आम राय है कि यार आंसर तो उसी में है, तो इस पे टीचर कोई टाइम देता ही नहीं है। फिर Writing section है, Grammar section है, इनको पंद्रह पंद्रह परसेंट टाइम दिया, और जो बुक्स हैं उनको सत्तर परसेंट टाइम दिया। यानी पूरी साल में इंग्लिश को जो समय दिया गया उसमें से हमारे टीचर ने सत्तर प्रतिशत समय बुक्स को दिया। जब टीचर ने दिया तो फिर हमने भी इतना ही दिया, जबकि इनके मार्क्स लगभग लगभग बराबर डिवाइड है, थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन टीचर इस थ्योरी पे चलते हैं, उनकी भी गलती नहीं है, क्योंकि टीचर बुक से स्टार्ट करते हैं। दो बुक्स हैं, एक एक लाइन को पहले इंग्लिश में पढ़ेंगे, फिर हिंदी अर्थ कराएंगे, फिर क्वेश्चंस करवाएंगे, फिर उन्हीं का टेस्ट लेंगे, तो लगभग नवंबर दिसंबर बुक्स में चला जाता है। अब हम टीचर के पीछे पीछे अपना दिमाग लगाते नहीं, क्योंकि टीचर के भरोसे सब कुछ छोड़ दिया कि यार सही चल रहे होंगे। अब यार देखो उनकी मजबूरी है, क्योंकि जो स्कूल के मैनेजमेंट है ना, वो बुक्स की बात करता है, अगर बुक्स पूरी तो कोर्स पूरा, जबकि ये चीज गलत है। माना कुल दो सौ घंटे का समय है, ऐसा मानो आप, तो वो इस तरह से डिवाइड होता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। लेकिन आपको जब दो कदम आगे चलोगे तो आपको ये थ्योरी अपनानी है। आपको इन दो सौ घंटों में से ये टाइम इस तरह से, ये दो सौ घंटे नहीं है यहाँ पे, उतना परसेंट, अरे आप समझ जाओ यार। लग Reading section जो कि अनसीन पैसेज है उसको भी आपको टेन परसेंट टाइम, यानी कि दस बारह घंटे तो कम से कम देने चाहिए। अब वो कैसे देने हैं, उनमें क्या करना है ये मैं आपको बताऊंगा।
जो हमारा writing section है इसको 25, इन 200 घंटों का 25% टाइम आपको देना है। आपका टीचर दे रहा है तो ठीक, ना दे रहा है तो ठीक, लेकिन आपको देना है क्योंकि आपको ये टारगेट अचीव करना है। इस तरह से 35% टाइम आपको Grammar section के लिए देना है, क्योंकि Grammar के बारे में तो अक्सर बोलता हूं, मैथ है यार, अगर आपके पेपर में Grammar आती है वो आपकी करेक्ट है तो आप यहीं पहुंचोगे, क्योंकि टीचर के लिए सबसे प्रिय चीज Grammar है। Grammar से ही बच्चा इंटेलिजेंट है। फिर वो आपके जो Writing section है या Reading section है, इनमें से फुल मार्किंग भी कर सकता है, तो इस पे आपको फोकस करना है। और जो बुक्स हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा नंबर की आती है तो उनको आपको 40% समय देना है। तो कहने का मतलब है आपको इन चीज़ों को इस एवरेज में लगभग टाइम देना है। अब हम बात करेंगे कि Reading section के मूल मंत्र क्या है। खाली मूल मंत्र बताऊंगा, थोड़ा गाइड करूंगा, पकड़ने की कोशिश करना बात को। तो देखिए जो हमारा Reading section है, Reading section मतलब अनसीन पैसेज आएंगे, और अनसीन पैसेज के बारे में आम धारणा है कि आंसर तो उसी में है, चाहे एमसीक्यू टाइप है चाहे कैसा भी है, आंसर उसी में, तो कोई तैयारी नहीं करते। तो मैं ज़्यादा टाइम ना लेकर के एक ही बात बोल दूं, अनसीन पैसेज के लिए आपको मैं एक चीज़ रिकमेंड करूंगा कि आपके पास जो भी गाइड वगैरह है ना, उसमें से कम से कम ज़्यादा भी नहीं ना तो छः से सात, छः सात आठ अनसीन पैसेज सॉल्व करके देख लो, तब आपको पता चल जाएगा कि आप कितनी बड़ी गलतियां करने वाले थे। क्योंकि अनसीन पैसेज में फ्री के नंबर नहीं है यार, इसमें भी टटोलने वाली चीजें हैं। आंसर कई बार ऊपर रह जाता है। आप लाइन से लाइन बुलाते हो ना कि भाई ये हमारा क्वेश्चन है, इसकी लाइन कहां पे मिल रही है, अच्छा यहां पे मिल गई, यहां से यहां तक उतार के रख दिया। आंसर चार वर्ड में था, हमने चार लाइन उतार के रख दी। जब हम सॉल्व करेंगे, हम जैसे मतलब ये अनसीन पैसेज हमने उठा लिया, रफ कॉपी ले ली, पेन कॉपी, मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं, फिर पीछे को जो आंसर दे रखे हैं उनको चेक कर रहा हूं। आप इसी थ्योरी से जब चेक, आप तो ऐसे आंसर निकालोगे नहीं, लाइन से लाइन मिलाओगे, यहां पे फिर आपको पता चल जाएगा अच्छा यार मैं तो चार लाइन लिखी थी, इसमें तो इतना सा आंसर है। तो बहुत सारी चीज आपको पता चलेंगी। और फिर एक ही मूल मंत्र है, हर चीज टाइम मांगती है, अनसीन पैसेज भी टाइम मांगता है। इसका नाम है रीडिंग पार्ट। आपको पढ़ना आना चाहिए, सीखे ना सीखे लेकिन कुछ तो रीडिंग करोगे आप, कुछ तो आइडिया आएगा आपको, ये तो पता चल जाएगा कि जैसे माना प्रोनाउन कैसे चेंज होते हैं। अब माना कोई ऐसा आ गया डिस्क्रिप्टिव जिसमें कोई राइटर अपने बारे में कुछ बता रहा है कि मैं वहां गया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, ऑटोबायोग्राफिकल कोई अनसीन पैसेज आ गया। अब उसमें कह रहा है कि आई, I went to London, मैं लंदन गया था, ठीक है। आपने ये लाइन, अब वो पूछेगा कि नैरेटर कहाँ गया था, है ना, where did the narrator go. Narrator कौन, वर्णनकर्ता, लिखने वाला, ठीक है। अब लिखने वाला कौन है, तो लिखने वाले ने लाइन लिखी मैं लंदन गया था, मैं अमेरिका गया था, कहीं भी गया था। अब आपने कहा था अच्छा कहां गया, ये वेंट मिल गया, तो आपने लिख दिया आई I went to London, मैं लंदन गया था, ठीक है। अब एक बात बताओ, उसने पूछा कि नरेटर कहाँ गया था, आपने लिखा मैं गया था, तो वो नरेटर नहीं गया, तुम गए, तो ध्यान रखना आपको यहां लिखना पड़ेगा ही, या फिर लिखना पड़ेगा नरेटर, ठीक है। ये बात है, जो फर्स्ट पर्सन है आई वी, ये थर्ड पर्सन ही सी, इनमें चेंज होते हैं। ये छोटी सी थ्योरी है और ये मेरे वीडियोस में मैंने आपको बता रखी है। तो कहने का मतलब है जब आप खुद मशक्कत करते हो तो इन बातों को आपको खुद को भी पता चल जाएगा, उस वर्ड लिमिट का कितना ध्यान रखना है, आंसर कैसे ऊपर भी हो सकता है, आप जो लाइन मिला रहे हो वहां पे नहीं होगा, ऊपर होगा या नीचे होगा, ये सारी ट्रिक मैंने दे रखी है। तो ये चीज़ भी मेहनत मांगती है, आपको चाहिए तो 100, चाहिए तो 95, लेकिन आपने इस पर काम ही नहीं किया और यहाँ पे आपने माना 3-4 नंबर कटवा लिए तो कट ही गए, लेकिन आप 5-6 अनसीन पैसे सॉल्व कर लोगे ना। मैं कह रहा हूँ खुद का दिमाग भी बताता है यार कि कौन सी चीज़ की डिमांड क्या है, आंसर इसमें से कैसे निकलते हैं, और मैं कह रहा हूँ खुद के परिश्रम के अलावा कोई अच्छे से नहीं बता सकेगा। तो 5 6 7 अनसीन पैसे सॉल्व करके देख लेना, ज़्यादा लंबी बात नहीं करनी, लंबी बात चाहिए तो वीडियो जाके खोल लेना। अब बढ़ते हैं आगे, writing section. Writing section में देखो कितने सारे लेटर, यार कौन सा आएगा, चर्चा पूरी साल ये करोगे कि यार इस साल ये आएगा, यार ये आ सकता है, सर बता दो ना कौन सा आएगा, और Report Writing, रिपोर्ट कौन सी आएगी, लेटर कौन सा आएगा, रिपोर्ट कौन सी आएगी, ऐसे कौन सा आएगा, पैराग्राफ कौन सा आएगा, इस पर तो पूरी साल चर्चा करोगे। इस पर ऐसी चर्चा मत करो, इस पर दो ही चीज चलती है। किसी भी राइटिंग जो टॉपिक है उसका फॉर्मेट क्या है, कैसे लिखा जाता है, कौन सी चीज़ कहाँ रखी जाती है, कौन सी चीज़ तो बॉक्स में आएगी, कौन सी खुले में आएगी, कौन सी चीज़ में कौन सी चीज़ कहाँ रखी जाती है, उनकी वर्ड लिमिट क्या है। एक तो इस चीज़ को दिमाग में रखना कि मुझे फॉर्मेट पे काम करना है, ईमेल का फॉर्मेट क्या है, नोटिस का फॉर्मेट क्या है, Report Writing का फॉर्मेट क्या है, इनकी वर्ड लिमिट क्या है, इनमें किस टेंस का प्रयोग होता है, रिपोर्ट पास्ट में लिखी जाती है, लेटर में प्रेजेंट पास्ट मिक्स चलता है या मोस्ट ऑफ प्रेजेंट होता है, पैराग्राफ प्रेजेंट का हो सकता है, ये बात है, ये मेरे वीडियोस में आपको मिल जाएंगी, इस तरह की बात है। तो फॉर्मेट और ये, उसके बाद में आपको थोड़ा सा लिखना आना चाहिए ना, कुछ याद करो, कुछ रटो, थोड़ा लिखना भी सीखो, है ना। अब आप कितने सारे लेटर रटोगे, कितने पैराग्राफ रटोगे, कितने रिपोर्ट नहीं रट सकते, तो थोड़ा आपको लिखना आना चाहिए। तो फिर लगभग कैसे कैसे आते हैं, तो इन पे फॉर्मेट पे काम करो, वर्ड लिमिट पे काम करो। सब कुछ नहीं रट सकते हो, इन पे भी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और एक ही मेहनत है कि हिंदी में तो कम से कम कंटेंट दिमाग में जुटा लो यार, है लेटर है, पैराग्राफ है, हिंदी में तो सबको पढ़ के चले जाओ। अब कोई ऐसा आ गया कि यार पता नहीं इसके बारे में लिखें क्या, तो हवाई बात कब तक करोगे, दो चार लाइन में खत्म हो जाएंगी। तो हिंदी में कंटेंट होना चाहिए, थोड़ी इंग्लिश बनानी आनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से इस पर काम करना है। अब है हमारा Grammar section, और Grammar section के बारे में अक्सर मैं एक बात कहता हूं, सबसे कीमती पार्ट है आपके इंग्लिश के पेपर का, इसमें जान लगा दो, भयंकर प्रैक्टिस करो, सारे रूल्स पढ़ लो। मोस्ट ऑफ हमारे Grammar के सेक्शन में यही टॉपिक्स होते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैंने 10th 12th और सभी बोर्ड्स को कवर किया है। जैसे कि करेक्ट फॉर्म वर्ब हो सकती है अगर आप 10th क्लास में हो, टेंस में से आता है करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब्स, ठीक है। इसमें रूल्स चलते हैं, आपको पता होना चाहिए कि क्रिया का सही रूप क्या आएगा। जैसे कि मॉडल्स आपके हो सकते हैं पेपर में, नरेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो सकते हैं, पैसिव वॉइस हो सकता है, सिंथेसिस, ये टॉपिक ट्वेल्थ क्लास में चलता है, conjunction हो सकते हैं, मतलब और भी कुछ टॉपिक्स हो सकते हैं, पर्टिकुलर किसी बोर्ड के लिए वीडियो नहीं है। तो अब इनमें दो चीज है, मैंने यहाँ पे पहले लिख लिया। एक तो इन टॉपिक्स का, किसी भी टॉपिक का एक बेसिक कॉन्सेप्ट होता है, बेसिक रूल होते हैं कि डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में कैसे बदलें, प्रोनाउन कैसे चेंज होंगे, टेंस कैसे चेंज होंगे, बेसिक थ्योरी होती है। एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में चेंज करोगे तो ऑब्जेक्ट से शुरू होगी, टेंस कौन सा आएगा, टेंस जब बदलेगा तो इज एम आर कहाँ आएगा, वाज वर कहाँ आएगा, ये बेसिक थ्योरी है। बाइक कहाँ लगेगा कहाँ नहीं लगेगा, किस तरह से अल्टा पल्टी होती है, ये बात है। तो ये तो हो गया बेसिक, बेसिक कॉन्सेप्ट किसी भी टॉपिक का। जैसे सिंथेसिस है, simple sentence, compound sentence, complex sentence कैसे बनाए जाते हैं, बेसिक थ्योरी। अभी बेसिक थ्योरी पे काम करने के बाद बहुत से बच्चे बेसिक बेसिक में चलते हैं पूरी साल, रूल्स ही रूल्स में चलते हैं। अरे थोड़ा सा इधर भी आ जाओ, पेपर में क्वेश्चन कैसे आते हैं। जैसे अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं, जैसे नरेशन की बात करें तो नरेशन के बेसिक रूल पढ़ लिए, बदलना सीख लिया। अब पेपर में दोनों सिंपल अफर्मेटिव नहीं आएंगे, ठीक है, दोनों असर्टिव सेंटेंस नहीं आएंगे, एक सिंपल आएगा तो एक इंट्रोगेटिव आएगा, एक इंट्रोगेटिव आएगा तो एक इंपरेटिव आ सकता है, मतलब दोनों अलग-अलग क्वालिटी के आएंगे। तो सभी तरह के सेंटेंस को बदलना सीखो और सोचो कि दोनों अलग-अलग आएंगे। सिर्फ इतना सोचने से हम थोड़े से ब्रॉड हो जाते हैं, टीचर से दो कदम आगे चले जाते हैं। अक्सर हमारे टीचर क्लास में ऐसी बातें नहीं करते। अब जैसे पैसिव वॉइस है, एक माना कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस आ गया तो एक प्रेजेंट, एक कंटिन्यूअस टेंस में से आ सकता है, परफेक्ट टेंस में से आ सकता है, अनइम्पोर्टेंट सब्जेक्ट का आ सकता है, इस तरह के लॉजिक लगा के। इसलिए तो कह रहा हूं पेपर में क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो इसके लिए आप प्रीवियस ईयर्स के पेपर देखो, Grammar के क्वेश्चन बनते कैसे हैं। मतलब कहने का मतलब है कोई टॉपिक के बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ पूरे में जाना और सभी तरह के एक्सरसाइज को हल करना, तब जाके हम कह सकते हैं कि इसमें पूरे आ सकते हैं। और Grammar में अगर आपके पूरे आ गए तो आप 90 पार ही जाओगे, क्योंकि Grammar चेक करने के बाद टीचर आपसे गदगद है, खुश है। तो ये चीज थोड़ी सी मेहनत मांगती है। हालांकि हमारे टीचर मेहनत करवाते हैं, लेकिन अगर आपका कोई टॉपिक वीक है तो खुद से भी आप उसको तैयार करना और इन दो कॉन्सेप्ट पे काम करना कि बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, बेसिक रूल्स क्या है किसी टॉपिक के, लेकिन पेपर में क्वेश्चन कैसे पुटअप होते हैं, बहुत हार्ड नहीं आते। तो ये चीज दिमाग में रखना। अब है हमारा बुक के चैप्टर और पोएम्स। तो बुक्स दो होती हैं, एक बड़ी बुक एक छोटी बुक, नाम नहीं लूंगा किसी, हर क्लास के अलग-अलग नाम होते हैं। अब इनकी तैयारी कैसे करें, तो इनकी तैयारी में उतना मत उलझो जितना तुमने सोच रखा है, क्योंकि क्वेश्चंस की मार्किंग हमेशा एवरेज होती है, ठीक है। अरे आप पीछे जो तीन पार्ट हैं, Reading section, Writing section, उनमें अगर अच्छा करके आ गए और आपकी इंग्लिश थोड़ी सी ठीक है, आपको थोड़े से आधे अधूरे भी आंसर याद है तो यहाँ पे फुल मार्क्स ले आते हो। और इनको रटने पे पूरी साल बहुत फोकस मत करो। मैं अक्सर एक ही बात कहता हूं, सिर्फ एक ही बात कहता हूं कि आप हिंदी से इंग्लिश बनाना टूटी फूटी भी सीख जाओ, हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेशन, यानी कोई भी बात है, कोई भी सेंटेंस आपके दिमाग में है तो उसको हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट कैसे करें, इस चीज़ पे पूरी साल रटने के बजाय आप सौ घंटे लगाते हो ना, तो आप दो चार घंटे टेंस वेंस सीख लो, है ना। कभी रफ में कुछ लिख के देख लिया करो, आपको एक बार लिखना आना चाहिए, फिर हिंदी में कंटेंट याद होगा ना तो आप बना के भी लिख सकते हो। और वास्तव में टीचर यही चाहता है कि आप इंग्लिश इतनी तो सीखें, खुद के सेंटेंस बनाएं। कितना रटोगे कितना रटोगे। उसके अलावा कुछ लॉजिक्स भी लगाना सीखो कि हमारे इतने चैप्टर हैं तो बड़ा किसमें से आ सकता है, छोटे कैसे। पर चैप्टर बहुत बड़ा है लेकिन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं होते। ऐसे मैंने वीडियो बनाया कि मोस्ट कैसे लगाएं, यानी चैप्टर में बहुत सारी बातें हैं, सभी बातें मोस्ट नहीं होती। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अक्सर कैसे प्रश्न इस चैप्टर में से आते हैं, टर्निंग पॉइंट कहाँ है, काम मुद्दे की बात कहाँ है, उसकी थीम क्या है, स्टोरी का मेन सेंट्रल आइडिया क्या है, पोएम में से मेन बात क्या है, ये सारी चीज़ें होती हैं। कहने का मतलब है कि किसी चैप्टर को हिंदी में पढ़ो, उसकी समरी बनाओ, समरी को अपने शब्दों में लिखना सीखो। जब तुम आज एक अच्छी समरी लिख सकते हो तो उसका मतलब सारे क्वेश्चन आंसर आपकी जेब में, आपके दिमाग में। ये कुछ अलग से मेहनत कर लिया करो। वो तो डर रहा है कि टीचर ने लिखवा दिया, कोई चैप्टर खत्म हो गया, दस क्वेश्चन है, दस को दस को रट्टा मार रहे हो, कोई जरूरी थोड़ी है उस चैप्टर में से आएगा। यदि पिछले साल उस चैप्टर में से बड़ा क्वेश्चन आया तो इस साल आने की संभावना कम होती है। ये मैंने गैस लगाना भी आपको वीडियोस में बताया, बहुत मेहनत करता हूँ आपके लिए। कहने का मतलब है थोड़े स्मार्ट हो जाओ यार, थोड़ा डरना छोड़ दो, हर चीज़ के लिए टीचर के पीछे पीछे मत चलो, रटना छोड़ दो। कितने सारे वीडियो बनाए मैंने कि रटना बंद करो, बना के लिखना सीखो, है ना। अब एक जैसे टॉपिक है टेंस, अब बच्चे क्या करते हैं, सर हमारे तो उसमें है नहीं, ट्वेल्थ क्लास का बच्चा बोलेगा सर हमारे तो है नहीं टॉपिक, मैं नहीं, अरे इसको पढ़, ये पूरी इंग्लिश की बेस है, आपके सेंटेंस बनाने का बेस है, पढ़ने का लिखने का बेस है, इसको तो कम से कम पढ़ ले। अरे जो तुम जो सेंटेंस तुम लिखोगे ना उसमें टेंस तो सही हो, टेंस मतलब हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब तो सही हो। और वो टीचर है ना आपका आंसर कम पढ़ता है, इंग्लिश ज़्यादा पढ़ता है कि आपका सेंटेंस सही है नहीं है। पूरी आपकी जो मार्किंग वो सेंटेंस पे होती है, आपके सेंटेंस करेक्ट होने चाहिए। अब करेक्ट होने का एक तरीका है कि हम उसको रट लें, कितना रटोगे यार, थोड़ा बनाना सीख जाओ। तो जब हिंदी में कंटेंट दिमाग में होगा तो आप उसको बना के लिख सकते हो। तो बुक्स के क्वेश्चन आंसर कैसे याद करें, इस पर भी वीडियो है। मेन मकसद था आपको दिमाग में ये बताना, ये बात डालना कि टीचर हमेशा इस थ्योरी पर चलता है, उसकी मजबूरियां होती है, क्योंकि सभी स्कूल में यही डर रहा होता है। लेकिन आपको दो कदम आगे बढ़ के ये चीज़ दिमाग में डालनी है। तो ये हमारा गलत पैटर्न हुआ और ये हमारा सही पैटर्न हुआ। आपको हर चीज़ को समय देना है, जिस चीज़ को हम पे करेंगे, पे मतलब समय देंगे, वो चीज़ हमको रिटर्न करेगी, नंबर देगी। तुम समझ रहे हो फोकट में नंबर मिल जाए, तीर में तुक्का लग जाए, हमेशा नहीं लगता, कभी कभी लग जाता है बट हमेशा नहीं लगता। अनसीन पैसेज की भी तैयारी करनी है, फॉर्मेट्स बनाने हैं, हैंडराइटिंग अच्छी रखनी है, वर्ड लिमिट पे काम करना है, बहुत सारी स्ट्रेटेजी हमने बहुत सारी वीडियोज़ में बता रखी है, तो इस चीज़ पे फोकस करना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को फॉलो करोगे। वैसे करते तो मन के ही यार, बट मान लिया करो हमारे पास अनुभव है, अनुभव ही तो आपसे शेयर करते हैं, ठीक है। मैं तो जो बोलता हूँ दिल से बोलता हूँ, अपना अनुभव आपको बताता हूँ, मानना ना मानना आपकी मर्जी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए बाय।